हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। केंद्रीय विद्यालय संगठन की तरफ से शिक्षक भर्ती का एक और नया विज्ञापन जारी किया गया है। कौन-कौन यहाँ पर आवेदन कर सकता है, सब्जेक्ट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या कही गई है, सैलरी क्या दी जाएगी, ये सारी चीजें आप लोगों को नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगी। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट देख लेते हैं। PGT Hindi, English and political science के लिए vacancy आई हुई है और जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन 50% मार्क्स के साथ में बीएड आपका होना चाहिए। पीजीटी के टीचर्स को 27,500 सैलरी दी जाएगी। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में हिंदी, इंग्लिश एंड संस्कृत की vacancy है, जिसमें ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ में, बीएड होना चाहिए और साथ में सी टेट या फिर आपके राज्य का टेट क्लियर होना चाहिए। और सैलरी यहाँ पर ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स को दी जाएगी 26,250। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की vacancy है, बीएससी या बीई या फिर बीटेक कंप्यूटर साइंस में या एमटेक कंप्यूटर साइंस में, एमसीए या एमएससी कंप्यूटर साइंस में, या फिर आपने एमए भी किया है और साथ में आपके पास जो है कंप्यूटर का डिप्लोमा है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। यहाँ पर जो है सेकेंडरी क्लासेस के लिए और प्राइमरी क्लासेस के लिए अलग-अलग सैलरी है। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर में 26,250 सेकेंडरी क्लासेस में है एंड प्राइमरी क्लासेस के लिए 21,250। तो आप देख लें, अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपकी भारत में किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं बिल्कुल यहाँ आवेदन कर सकते हैं। आपने हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई की है, बिल्कुल कोई भी जो है यहाँ पर बाउंडेशन नहीं है किसी भी कैंडिडेट के लिए, ठीक है। अगर आपका यहाँ इंटरव्यू होता है, क्योंकि रिटन एग्जाम नहीं होगा, मात्र इंटरव्यू ही रहेगा, तो उस, वो भी आप लोग जो है हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम में दे सकते हैं। नेक्स्ट जो है योगा इंस्ट्रक्टर की vacancy है। ग्रेजुएशन के साथ में एक साल का डिग्री या डिप्लोमा योगा में है होना चाहिए। गेम कोच की vacancy है बैचलर डिग्री के साथ में, bachelor degree in physical education में, ठीक है, एंड डिप्लोमा। सैलरी वही रहेगी 21,250 जो कि योगा इंस्ट्रक्टर की है। काउंसलर की vacancy है बीए या बीएससी psychology में और साथ में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए काउंसलिंग में। नेक्स्ट नर्स की vacancy है, डिप्लोमा चाहिए nursing from recognised institution registered with the nursing counselling. यहाँ पर नर्स के लिए जो सैलरी रहेगी 750 पर डे, ठीक है। तो आप देख लीजिए यहाँ पर 22,000 के अप्रोक्स जो है यहाँ पर सैलरी नर्स की रहने वाली है। म्यूजिक कोच की vacancy है तो ट्वेल्थ 50% मार्क्स के साथ में होना चाहिए और म्यूजिक में आपका जो है यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन हो। स्पेशल एजुकेटर के लिए ग्रेजुएशन इन किसी भी डिसिप्लिन में, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस में अगर आपने ग्रेजुएशन किया है लेकिन साथ में आपके पास डिप्लोमा सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए स्पेशल एजुकेशन का, या डीएड कोर्स भी जो है आपका यहाँ पर चल जाएगा, ठीक है। सैलरी जो है 26,250 स्पेशल एजुकेटर के टीचर की। नेक्स्ट ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने एनटीटी कोर्स किया है, डीईसीएड किया है, अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन प्रोग्राम जिसे कहते हैं, जो कि दो सालों से कम का नहीं होना चाहिए, और बीएड नर्सरी वाले, बिल्कुल बाल वाटिका टीचर्स की vacancy है यहाँ पर, early childhood care and education ECCE teachers. Salary जो है ये क्या दे रहे हैं, तो इक्कीस हजार दो सौ पचास यहाँ पर बाल वाटिका टीचर्स की रहेगी। तो ये क्वालिफिकेशन रही। vacancy कहाँ से आई है तो ये हम चेक कर लेते हैं। पहले जो है यहाँ पर न्यूज़पेपर की कटिंग भी जो है मेन वेबसाइट पर डाली गई है। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy है, आप सभी जानते हैं, क्योंकि अभी परमानेंट vacancy बिल्कुल इसी वर्ष जो है वो आएगी। ऐसे कैंडिडेट जो यहाँ पर job कर लेते हैं तो उनको आगे जब इंटरव्यू रहेगा परमानेंट job का तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो एक बार आप लोगों को यहाँ पर job जरूर करनी चाहिए, भले ही कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ही क्यों ना हो। तो ये vacancy है केंद्रीय विद्यालय ओ एफ रायपुर देहरादून से ये vacancy है। अभी जो है एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप लोगों को कहाँ मिलेगा, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो नीचे आएंगे आप और इसी नोटिफिकेशन के नीचे आप लोगों को केंद्रीय विद्यालय रायपुर देहरादून कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर 2024-25 यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, इसे आप लोगों को फिल करना है। बहुत सारे कैंडिडेट जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पर बिल्कुल फॉर्म फिल करते हैं, उसकी वजह क्या होती है कि जैसे ही परमानेंट vacancy आती है तो उनको एक तो आइडिया हो जाता है किस तरीके के क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं इंटरव्यू के दौरान, और बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को वहां पर देखने को, सुनने को, समझने को मिलती है। इससे भी जो है अनुभव ही बढ़ता है। तो अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं और परमानेंट job पाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप लोगों को जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy आती है, चाहे एपीएस हो, dps हो, केवीएस हो, तो बिल्कुल आप लोगों को करनी चाहिए। तो ये vacancy थी, जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो मेन वेबसाइट इसकी यहाँ पर दी हुई है, स्क्रीनशॉट जो है वो आप लोग ले सकते हैं। Dehradun O L F dot K V S dot A C dot in, ठीक है, इस पर आप लोगों को जाना होगा और आप लोगों को ये नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म दोनों ही मिल जाएगा। link मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ताकि आप लोग आराम से जो है फॉर्म फिल कर सकें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.